हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की slow internet की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट अगर स्लो काम करता है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना यह है कि आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी-कभी हमारे को पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको है ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको जो है सबसे नीचे सिस्टम पर टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पर टैप करना है। आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के slow internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है ना, कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में slow internet की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है, ठीक है। आपको अगले पेज में नीचे की साइड ये रीसेट सेटिंग का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको दोबारा से इसे रीसेट सेटिंग पे यहाँ पे टैप करना है, ठीक है। तो आपको जो है ना थोड़ी देर में यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आएगा, ये देखिए network setting have been reset, ठीक है। इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन की slow internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को एक बार रीसेट करना है, ठीक है। देखिए मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, इसमें आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड ये नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको है ना सबसे नीचे की साइड आ रहा है, सबसे नीचे आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन ये टैप करना है। तो आपका अगला पेज ये एपीएन का होगा। एपीएन के इस पेज में सबसे ऊपर ये राइट साइड के टॉप पर आपको थ्री डॉट पे टैप करना है, ठीक है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है। इस पेज में आपको ना ये रीसेट टू डिफॉल्ट लिखा हुआ मिलेगा, इसे टैप करना है। तो आपको जो है ना थोड़ी देर में नीचे की साइड यहाँ पे लिखा हुआ आएगा रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। तो इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो इससे आपके फोन की slow internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है। मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है, ठीक है।
अब सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना यह है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे की साइड ये erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो slow internet की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस बताया है सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की slow internet की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।